निमश्गारा दोस्तों मैं हूँ पलकुत महूंन सिंग्ला स्वागत है आपका हमारे चैनल में दोस्तों आज हम इस विषे में बात करेंगे कि क्या हम किसी जीवत इंसान के निमित दान कर सकते हैं किसी का सवाल था तो आज इसी पर वीडियो बन रही है दोस्तों जिस तरीके से मरेवे लोगों के निमित दान किया जाता है उनको शांती पहुँचाने के लिए उनको शक्ती पहुँचाने के लिए उनकी निमित अच्छे कर्मों को अंजाम देने के लिए इसी तरीके से हम जीवित इंसान के प्रती भी दान कर सकते हैं इस दन्या में हूँ, चाहे वो हमारे घर में रहते हूँ, चाहे हम हम से दूर रहते हूँ, हम उनके निमित दान कर सकते हैं, अक्सर लोग जीवित इंसानों के निमित पूजा पाठ भी करते हैं, दान भी करते हैं, कैसे जैसे आते हैं, जहाँ आपका कोई परीजन है, बिमार या फिर गलत कर्मों में है अपरादिक शैली के कर्मों में है या भठकावा है या यूं कह लिजे किसी भी तरीके से रूठावा है तो अक्सर लोग बहुत इस तरीके से उनके निमत प्रेयर भी करते हैं दान भी करते हैं इन ओर्डर के वही कोई बिमार है तो वो क्योर हो जा या उसका बचाव हो जाए अक्सर गलत हरकतों में जैसे बहुत लोगों के इना गुष्ट हो जाएगा इनको इसका परिनाम छहिलना पड़ेगा तो इस चिंता को करते हुए भी अक्सर लोग दान करते हैं या प्रे करते हैं अपने परिजन के निमित बहुत लोग ऐसे भी हैं जो जनरल वे में अपने घरवालों के निमित दान करना चाहते हैं करना चाहते हैं और वो लोग घर वाली अगर नास्तिक हैं या कोई बहुत को नहीं मानता खाहए दान को नहीं मानता पूजा पार्थ या कस्टम्स और रिचल्स को फिनल फि एत्व कर सकते हैं इस में संबसे बड़ी चीज जो समझने की है या Lucky है वही है कि आप चाहे उनके निमत कितना ही दान करने हैं, दान करना भी बहुत सिंपल है, उनके निमत आप दान करते हुए बोल सकते हैं कि मैं जो यह मनी मन, कोई भी आइटम, फूड आइटम, खाने की चीज, कपड़े, कुछ भी आप दान कर रहे हैं, whatever you feel like, according to your own wish, तो आप यह प्रातना कर सकते हूं, मनी मन के मैं उस पर्टिकुलर फालाना परीजन के निमत दे रहा हूं, और भग्मान इनको शक्ती प्रदान करे, इनके कामों को बनाए, इनके संकट को दूर करे, हम यह नहीं कह सकते हैं, आत्मा को शांती दे, क्योंकि इनसान तो जीवित है, बस उनकी भले की मन कामना कर सकते हैं, पर इस पर सबसे बड़ी जो में बात देखने लाएक है, वो यह है कि उस इनसान के दौरा कैसे करम हो रहे हैं, अगर उसके दौरा बहुत जादा बुरे करम हो रहे हैं, तो उसके जो करम हैं बुरे, वो ओवर पावर करेंगे आपके दान को सबसे बड़ी चीज़ है भक्ती दान से सबसे बड़ा उपर है कर्म आप हजारों लाखों करोडों का दान कर दोगा अगर आप कर्म बुरे कर रहे हो तो भी आपकी गती नहीं होगी आप प्रेट योनी में भी बठकोगे और 84 लाखियों के फेरे में भी घुज जाओगे य किसे बहुत बुरे करम की बहुत जादा बुरे और उसको कुटे की योनी प्राप्त होने वाली है सडक के कुटे की जो भूका प्यासा है डाय डाय डोल रहा है लोगों की मार सहरा है पत्थर खा रहा है कूडा खा रहा है और जड़कियां खा रहा है लोगों की और उसको को भी तरीकी की medical help नहीं है पर उसने अपने प्रारब्त को सुधारली अच्छे करम करकर के करकर के दान करकर के तो हुआ क्या यो नी उसको कुत्ते की पर एक पालतु कुत्ते की हुई घर में वो है खुँब मौज ले रहा है खुँब खाने पिने की मौज है खुब प्यार और दुलार मिल रहा है बड़ी अब इसतर पर सो रहा है ठीके लग रहे हैं हलकी सी भी छी का जाए हलकी सी भी लग जाए तो डॉक्टर को लेके घर वाले भागते हैं यानि एक family members से जादा उसको प् इस चीज को समझने का प्रयास कीजिए कि आप जो भी बुरे करम कर रहे हैं अपने जीवन में उसके प्रती जो प्रारब्द आपका रचा जा रहा है वो प्रारब्द तो आप नहीं बदल सकते पर अच्छे करम करके दान करके आपने स्थिति सुधार सकते बहुत लोग बुरे करम करके ऐसे अपने लिए प्रारब्द कर लेते हैं कि उनके लिए जो एक चीज बहुत जादा हो जाती कि उनको दुख बहुत जेलना पड़ेगा परिशानियां बहुत जेलनी पड़ेंगी पर जब वो अगर अच्छे करम करते हैं अपनी शेष जिंदेगी में दान करते हैं तो ऐसी ते आजएगी कि उनने दुख जेलने की हमत मिल जाएगी दुख में थोड़ा मर्हम मिल जाएगा दुख की लगता है एक limit तक ही उनकी मदद करता है यह नहीं है कि completely वो effect आ जाएगा जो आप सोच रहे हूँ सही जो effect आता है दान का वो अगर वो बंदा खुद करें अपनी सची भावना से करें मन से करें कि हान एक प्रुपकार की भावना से करें तब बात अलगे पर अगर उसके मन में feeling नहीं है किसी के लिए feeling की नहीं है किसी पहल अच्छा करने की पर आप उसके निमित कर ले हो तो यह आपकी सोच है कि आप उसके निमित अच्छा चाहरे हो पर वो इस इस इंसान में इतना भी भाव नहीं है तो कुछ हद तक ही उसको उसदान का benefit मिलेगा उसमें भी आपकी भावना सची है इसी कारण completely नहीं मिलेगा क्योंकि उसके खुद के individual के बुरे करम अगर वो कर रहा है तो वो भी आड़े आएंगे और साथ की साथ उसकी disbelief उसकी ऐसी न मानने की भावना कहँ लो या दयाजरन की भावना उसके अंदर ना होने की बात कहऊँ या उसकी जो आड़े आएगा उसको उस को इस सतकर्म का benefit दिलाने में कोई इनसान विमार है उसके प्रारप्त करना तो अजए एmost पाट सकता है वक्त या उस दर्द को सहने कि उसमें हिम्मत आ जाएगी थोड़ी बहुत अगर उसके प्रारब्द में है तो नहीं चीज हट सकती पर यह है कि थोड़ा रिलीफ आ जाता है बस यह बात होती है आप आप कम्प्लीटली फेट नहीं बदल सकते किसी का भी तो आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी तो इसी तरह सुनते रहें प्याद देते रहें सब्सक्राइब कीजिए चैनल को स्वादी दोस्तों आज पता नहीं मेरे तनी मक्ही आ गई है कि वह विचारी आपको बहुत अच्छे रिजर्ट्स मिलेंगे अपने बचाव के लिए यह हमेशा आपकी रक्षा करेगा और जिंदगी भर आपको बचाएगा यह कभी खराब नहीं होगा आपको सिंप्ली मोबाइल नंबर 813331007 पे वटसे मैसेजजर कॉल करना होगा डिस्क्रिप्शन म आपको डिटेल्स मिल जाएंगी मैं हूँ अपने दोस्पिल कि तुमांग से मिला